दोस्तो आज की स्पार्टों में मैं तुम्हें 5 बेसिक एडवांस पुडवल्ड से बताने वाला हूँ इससे अगर आप डेली करोगे तो आप अपनी पुडवल्ड स्किल्सको आसानी से इंप्रूव कर सकते हो तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो नमबर उन पर जो ड्रिल आती है वहे ड्रैक वी बहुत देग दोस्तो ये ड्रिल करने से पहले हमें इसकी प्रैक्टिस करनी है आप जिस तरह से सी स्क्रीन पर देख रहे हो उस तरह से आपको सबसे पहले इस ड्रिल की प्रैक्टिस करनी है और फिर प्रैक्टिस हो ज लगाने है एक रेपेटिशन आपको टोटल शिप्टी सेकंड का यानि एक मिनित का एक रेपेटिशन करना है इससी की आप बॉल पर आपको कंट्रोल इंप्रोव होने में आपको मज़़द मिलती है नमबर टूपर जो दिलाती है वह रोल एंड श्टॉप दसको ये डिल की प्रक्टिस में हमें सबसे बेले बॉल करना है और पिर रोल पर के और फिर स्टॉप करना है और ये प्रेक्टिस होजाने के बाद आपको इस तरह से अब स्ट्रिन पर देख रहे हो उस तरह से आपको ये डिल करना है आपको राइट पूट से बॉल रोल कलके लिप फूट से स्टॉप करना है और फिर बॉड़ी प्रिंट में भी आपको इसमें काम करना है आप मैं मैं असानी से किसी भी आपनेंट को बीट कर सकते हो अब नंबर 3 पर जो डिलाते हैं वह इंसाइड अउसाइड दोस्तों ये डिल करते समय आपको इंसाइड ऑफसरे इंसाइड फूट साइड जिस तरह से आप तक देख रहे हो इस तरह से इसकी प्रैटिस करने है चाहे तुम्हें आपको इसको नजदिक से भी खरके देख र आपको इस तरह से ये ड्रिल काना है आपको ये ड्रिल की भी टोटल फूर रेप्रेशन लगाने हैं आपका एक रेप्रेशन टोटल वन मिनित का होना चाहिए दोस्तों आप भी बिल्कुल मेरे जे साफ़त वर्क इंपरो करना चाहते हो तो आपको इसको इसकी डेली स्किल दोस्तों आप स्क्रिन पर देख रहे हो उस तरह से आपको इसकी प्रेक्टिस करने है अगर आप विंगर की पोजिशन पर खेलते हो तो आपको इसका बहुत उप्योग हो सकता है लेकिन आपको इसके परफिक्शन के लिए डेली प्रेक्टिस करने जरूरी है दोस्तो तो आप इस तरह से स्क्रीन पर देख रहे हो इस तरह से आपको ये डिल करना है आपको ये डिल के भी टोटल फूर रेप्रेशन लगाने है एक रेप्रेशन टोटल वन मिनिट का होना चाहिए यह मैंने आपको पहले ही बता दिया है पुल करना है नंबर फाइव और आखरी जो ड्रिल है वह पुल एंड पुश दोस्तों में में पहले रैट पुट से पुल करके पुश करना है बाने लेट पुट से पुल करके पुश करना है आपको इस तरह से इसकी प्रैक्टिस करने है फुल फुश एन फुल फुश इस तरह से आपको इसकी प्रैक्टिस करने है उसके बाद आप इसमें परप्टिक हो जाते हो तो आपको इस ड्रिल थोड़ा स्पीड में करने की कोशिश करने है और आप इस तरह से फिर कर पाओगे आपको भी यह डिल के टोटल फूर रेपेटिशन लगाने हैं और एक रेपेटिशन वन मीट का होना चाहिए इससे आप अपने बॉल पर आसानी से अच्छा कंट्रोल कर सकते हो और मैच में इसका उप्योग करते हुए अपने अपने को पिट कर सकते हो तो दोस्तों यह वीड झाल